नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Sandeep study centre में। जैसा कि आपको पता है वन्य जीव पे हम बात कर रहे थे और CG geography के अंतर्गत ये लगभग आपकी अठारह उन्नीस या फिर सत्रह अठारह क्लास आपकी चलती होगी। बहुत इंपॉर्टेंट है wild लाइफ, जहाँ पे हमें बात करनी है। वाइल्ड लाइफ के अंतर्गत देखेंगे, ठीक है, वन्य जीव के अंतर्गत आपको पता है नेशनल पार्क पे हमें बात करनी होती है, इसके बाद अभ्यारण्यों पे बात करनी होती है, यानी कि wild life sanctuaries. क्लियर है। इसके बाद दो तीन आपके मिसलेनियस पॉइंट ही मान लो या फिर मिसलेनियस टॉपिक पे भी बात करनी होती है, जो कि आप, आपकी जैसे कि है टाइगर रिजर्व है, टाइ, प्रोजेक्ट टाइगर है, फिर आपका छत्तीसगढ़ के अंतर्गत मगरमच्छ और जो संरक्षण वाला केंद्र है उस पर बात करेंगे तो ओवरऑल आपकी वाइल्ड लाइफ खत्म हो जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हम जब इसके बाद एक क्लास और लेंगे जो आपके मिसलेनियस टॉपिक पे तो रहेगी ही वाइल्ड लाइफ के अंतर्गत, फिर मैं वन भी यहीं पे पढ़ा दूंगा या फिर इकोनॉमी पोर्शन भी पढ़ा सकते थे, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि एक क्लास वन का भी मैं लूँ ताकि ज्योग्राफी वहीं पे हम लोग समाप्त करें। तो आपकी ज्योग्राफी इसके आगे दो क्लासेस और होने वाली ज्योग्राफी की, उसके बाद आपकी ज्योग्राफी खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो आज हम वन्य जीव अभ्यारण्य पे बात करेंगे और आपको तो पता है नेशनल पार्क पे हमने बात कर लिया है। ठीक है, इसके अंतर्गत इसके पहले ही वाली वीडियो आपकी नेशनल पार्क पे गई थी। क्लियर है। तो आज हम अभ्यारण्य पे बात करेंगे। इसका एक इंट्रोडक्शन होगा कि अभ्यारण्य कहते किसे या फिर इसको बनाया क्यों जाता है और किसके कंट्रोल में होता है। फिर एक एक करके विवरण देखेंगे। ठीक है, इसके बारे में विवरण देखेंगे। विवरण के बाद क्षेत्रफल के आधार पे, ठीक है, इसको मैं बोल रहा हूँ आपको कि क्षेत्रफल के आधार पे क्रम देखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है आजकल कि क्षेत्रफल के हिसाब से क्रम से जमाइए, या फिर वो बढ़ते क्रम पूछे या फिर घटते क्रम पूछे, आपको बनाने बनने चाहिए। उसके बाद हम लोग स्थापना के आधार पर इसका क्रम देखने की कोशिश करेंगे कि कौन सा पहला है, फिर उसका बिल्कुल sequence wise one by one कौन कौन से बने हैं। इंट्रोडक्शन की मैं बात करूं तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये बनाए क्यों जाते हैं। क्लियर है। और आपको पहले भी मैंने बताया है कि दो ही, इसका तो उद्देश्य दो ही है, एक कि जीव जंतुओं को सुरक्षा करने और दूसरा, ठीक है, जीव जंतुओं को सुरक्षा करने और उन्हें संरक्षण, ठीक है, संरक्षण और सुरक्षा से जुड़ती है ये, ये बनाते हैं। दूसरी चीज़ होती है ये आपकी संरक्षित क्षेत्र हो, क्षेत्र होती है, इसको बोल सकते हो पारिस्थितिक महत्व की संरक्षित क्षेत्र होती है। क्लियर है, ये संरक्षित एरिया होती है, संरक्षित क्षेत्र होती है। क्लियर। दूसरी तीसरी चीज़ इसमें देखेंगे तो इसका रखरखाव जो है, आप देखेंगे रख रखाव या फिर इसको बोल सकते हैं मेंटेनेंस, कंट्रोल्ड, इस्टेब्लिश्ड, तो इसकी स्थापना है, नियंत्रण है, ये राज्य सरकार के हाथों में होता है। इसके पहले मैंने आपको बताया था जब हम लोग नेशनल पार्क पे बात कर रहे थे, वहां पे आपने देखा है जहां पे मैंने आपको कहा था कि वो केंद्र सरकार के नियंत्रण में होता है, मतलब उसका रख रखाव किसके द्वारा किया जाता है, केंद्र सरकार। लेकिन वन्य जीव अभ्यारण्य में याद रखेंगे इसका रख रखाव राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। अब सवाल उठता है कि छत्तीसगढ़ में कितने वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, ठीक है, उनके नाम क्या क्या है। तो सबसे पहले देखेंगे छत्तीसगढ़ में ग्यारह वन्यजीव अभ्यारण्य है। क्लियर, इसको आप देखेंगे, इतने चीज़ों पे हमें बात करनी है। और इसका क्षेत्रफल देखेंगे तो 3573 स्क्वायर किलोमीटर में ये टोटल फैले हुए हैं, यानी कि इतने स्क्वायर किलोमीटर क्षेत्रफल के अंतर्गत है। तो आप देखेंगे सुरक्षा और संरक्षण जीवों के प्रोटेक्शन के लिए बनाए जाते हैं, ठीक है, देयर कंजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन। यहाँ पे देखेंगे संरक्षित क्षेत्र होता है, रखरखाव, इसको बोल सकते हो maintenance by the state government, clear है। वन्य जीवों के वन्य जीव अभ्यारण्य हमारे यहाँ ग्यारह है, there are eleven wild life sanctuaries for the conservation and protection of wild life, clear. उसके बाद देखेंगे तो इसमें टोटल एरिया की बात करेंगे तो three five seven three square kilometre इसकी टोटल एरिया हो जाएगी। अब मैं एक चीज़ बता दूं, जो एक बहुत बड़ी जनसंख्या है, ठीक है, जैसे कि जितने भी एग्जाम देते हैं उनमें से ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, सिर्फ और सिर्फ जैसे कि हम लोग विवरण देंगे, एक एक नाम लिखेंगे, तो मान के चलो ये अभ्यारण्य है, इसके बारे में तीन चीज़ ज़्यादा से ज़्यादातर पढ़े पढ़ते हैं। कौन कौन से, इसका क्षेत्रफल क्या होगा, क्लियर है, ये कहाँ पे स्थित है, क्षेत्रफल क्या होगा, कहाँ पे स्थित है, और इसकी स्थापना कब हुआ। ये तीन चीज़ ज़्यादा पढ़ा जाता है इसके बारे में और ज़्यादातर लोग यही पढ़ते हैं। लेकिन मैं बता दूं आज की इस क्लास में इसके बारे में बहुत ज़्यादा विवरण आपको दूंगा। यह क्लास विवरणात्मक होने वाली है, क्लियर है, ताकि आप इन लोगों से आगे बढ़ पाओगे आराम से। तो ज़्यादातर स्टूडेंट जो है ये तीन ही चीज़ों पे आ, बात करते हैं, तीन ही चीज़ों पे चर्चा करते हैं, तीन ही चीज़ों को ही याद करते हैं। इसकी स्थापना, इसके क्रम जो है, ठीक है, स्थापना के आधार पर क्रम देख लेंगे और उनके क्षेत्र देख लेंगे और इस प्रकार उसके जिला देखेंगे और बस वहीं तक रहेंगे, क्योंकि ग्यारह है। इसके बावजूद मैं इसका विवरण देने का आप, आपको कोशिश करूंगा। बहुत अच्छे से हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो बिल्कुल आप आदत के अनुसार पेन कापी उठाइए और फिर तैयार हो जाइए और एक एक करके नोट करने की कोशिश कीजिए। तो without wasting time let's start. तो देखेंगे सबसे पहले इसके नाम विवरण में देखेंगे कि इसके क्षेत्रफल के आधार पे कौन कौन से है। उसके बाद हम लोग देखेंगे इसके स्थापना के आधार पे पहला कौन है। लास्ट तक जाएंगे, वीडियो एंड तक देखेंगे, आपको बहुत अच्छे से समझ आने वाली है। तभी आपको आ, मिलेगा कि यहाँ पे चलो ठीक इतनी सारी जानकारियाँ आपको मिल चुकी हैं। विवरण में देखेंगे सबसे पहले कुछ कुछ ट्रिक भी हम लोग देखेंगे, ठीक है, ट्रिक देखेंगे कि किस हिसाब से उसको रख सकते हैं अपने दिमाग में, किस हिसाब से आ, उसको जो है सीक्वेंस में याद कर सकते हैं। हालांकि याद तो रहता ही है, लेकिन सीक्वेंस में याद करना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि मैं कहूँ, सबसे पहले हम लोग स्थापना के आधार पर देखें, ठीक है। अभी मैं जो लिख रहा हूँ वो स्थापना के आधार पर है, ठीक है। तो मैं इधर मिटा देता हूँ ताकि अपने पास सफिशिएंट जगह रहे और इसके बारे में हम लोग अच्छे से चर्चा कर पाएँ। उम्मीद करता हूँ आपने इंट्रोडक्शन बहुत अच्छे से लिख लिया है। उसके बाद विवरण पे चल रहे हैं और सबसे पहले मैं बता दूं स्थापना के आधार पर, ठीक है, इसको आप लिख सकते हो स्थापना के आधार पर वन्यजीव अभ्यारण्यों का मैं wild life sanctuaries लिख रहा हूँ, ठीक है, इनका विवरण क्लियर है। तो स्थापना के आधार पर इट मीन्स सबसे पहले कौन बना है और लास्ट कौन बना है और कौन सा उनका क्रम है, तो इसके बारे में देखेंगे। सबसे पहले मैं स्टार्ट कर दूं, ठीक है, ये आपका सीता नदी है, सीता नदी। एक इसको ट्रिक के साथ याद करने की हम लोग कोशिश करें, जैसे कि आप सुनते जाएंगे, ठीक है। सीता ने अचानक से, एक ट्रिक है, ठीक है, सीता ने अचानक से, अचानक आ गया मतलब अचानक मार हो गए, ठीक है, अचानक मार। सीता ने अचानक से, ठीक है, बादल की ओर देखते हुए, इसको बोलोगे बादल खोल, बादल शब्द आ गया मतलब बादल खोल, बादल की ओर देखते हुए खिड़की को खोला, ठीक है। किसने खोला है? सीता ने खोला है। अब देखेंगे अचानक से बादल की ओर देखते हुए खिड़की को खोला, तो खिड़की क्यों खोला? वहां पे एक चीज याद रखेंगे, वहां गोबर पड़ी हुई थी, क्योंकि खिड़की में गोबर लगी थी। मैं आपको बिठाने की कोशिश कर रहा हूं, एक बार इसको सुनेंगे, हास्यास्पद जरूर है लेकिन जरूरी है, इंपॉर्टेंट है कि याद रखा जाए। और मैं ट्रिक से बचता हूं और बड़ा खतरनाक ट्रिक बन जाती है इस चक्कर में, तो थोड़ा सा इसको देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो मैंने कहा है सीता ने अचानक से, ठीक है, बादल की ओर देखते हुए दरवाज़ा खोला या फिर खिड़की खोला, और खिड़की में क्या लगी थी? गोबर। तो दो दो वर्ड आ गए आपके पास, क्या? गोबर। तो गो से लिखेंगे गोमर्दा और ब से बारनवापारा, ठीक है, ये आपका बारनवापारा हो जाएगा। क्लियर है? तो इतनी चीज यहां पे याद हो गई है, देखो आप मजाक मजाक में। तो गोबरदा बारनवापारा। अब एक चीज बताओ मेरे को, जब लगा है गोबर वहां पे लगी हुई है तो उसके बाद आवाज कुछ ना कुछ तो आएगी, ठीक है। तो दो चीज याद रखना, तमोर तमोर की, ठीक है, तमोर की और सेमर, तमोर तमोर सेमर सेमर की आवाज आ रही थी, ठीक है। ये दो चीज, जब जब उसने खोला, गोबर लगी, ये खुद चिल्ला सकती है वैसी या फिर बाहर से आ रही थी। तो अब तक एक बार समराइज करके देखेंगे तो सीता ने अचानक से बादल की ओर देखते हुए, ठीक है, खिड़की को खोला। खिड़की में क्या लगी थी? गोबर। गो, अरे अब बा से रखेंगे बारनवापारा, क्लियर है, ठीक है। तो उधर सामने से क्या आवाज आ रहा था? तमोर तमोर सेमर सेमर, मतलब तमोरपिंगला, क्लियर है, और सेमरसोत। यहां तक क्लियर हुई। इसके बाद सीता टक लगा के, ठीक है, सीता ने टक लगा के पामेड़ की ओर देखा। उसके साइड में पामेड़ ग्राम दिख रहा था, उसकी खिड़की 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 की तरफ से पामेड़ ग्राम दिख रहा था, पामेड़ ग्राम दिख रहा था, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। तो टक लगा के उन्होंने पामेड़ की ओर देखा, पामेड़ गांव की ओर, क्लियर है। तो उसके साइड में एक स्थान था, उस स्थान का नाम था, देखेंगे आप, भैरमगढ़। उस स्थान का क्या नाम था? भैरमगढ़। तो सीता ने, एक बार फिर से मैं जाऊं, आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगे, याद भी हो जाएगा। सीता ने अचानक से, ठीक है, बादल की ओर, ठीक है, तो सीता ने अचानक से बादल की ओर, तो ये सीता नदी हो गया, अचानक मार भी, अचानक नाम भी आया है। बादल की ओर मतलब बादल खोल लिखोगे आप, बादल की ओर देखते हुए खिड़की को खोला, खिड़की में क्या था? गोबर लटका हुआ था। तो गो से लिखेंगे आप गोमर्दा, ठीक है, और बर से लिखेंगे बार ले लेंगे वहां से बारनवापारा। उधर से क्या क्या आवाज आ रही थी, मैंने बोला है तमोर तमोर सेमर सेमर की आवाज आ रही थी, तो तमोरपिंगला और सेमरसोत, इसको लिखेंगे। अब सीता किसकी तरफ देख रहे हैं, ठीक है, किसके तरफ देख रहे हैं, तो पामेड़ ग्राम की तरफ देख रहे हैं। उसके उसके जो खिड़की से एक ग्राम दिखता है, पामेड़ ग्राम, ठीक है, और उस ग्राम के साइड में एक स्थान है, कौन सा स्थान है, भैरमगढ़। तो इस भैरमगढ़ से उदंती नाम की लड़की, ठीक है, उदंती एक लड़की है, उदंती नाम की लड़की भोरमदेव की ओर भग रही थी। किस किस तरफ भग रही थी? भोरमदेव की ओर भग रही थी। तो एक स्थान पामेड़ तरफ ये देखती है सीता, वहां से एक उसके साइड में एक स्थान होता है जिसका नाम भैरमगढ़ होता है। वहां पे देखती है सीता कि उदंती नाम की लड़की, ठीक है, इस भैरमगढ़ से भोरमदेव की ओर भग रही थी। आप मजाक में देखेंगे पूरा आपको याद हो चुका है। ये दो चार छः, ठीक है, आठ हो गया और दस ग्यारह, और यही सीक्वेंस है स्थापना के आधार पे। मैं ट्रिक से बचता हूँ, लेकिन कुछ भी रहे खतरनाक भी लगे, लेकिन अल्टीमेट आपका एक गोल गोल होना चाहिए मुझे याद हो जाए सीक्वेंस, क्योंकि सीक्वेंस के हिसाब से ही पूछ सकते हैं, ठीक है। अब सवाल उठता है इसके हम लोग को क्या देखना है, वर्ष देखना है कि कौन कौन से वर्ष में ये बने हैं। देखेंगे, ये भी थोड़ा आपको मैं याद कराने की कोशिश करूं। सीता नदी देखेंगे, जैसे कि ये आपका हो जाएगा उन्नीस सौ चौहत्तर में बना है, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में बना है। इसके बाद लगातार उन्नीस सौ पचहत्तर में तीन ठो बने हैं, ऐसे याद रखना। तो ये अचानकमार क्या हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर, ठीक है। मैं इसको अलग यूज़ करता हूँ ताकि आपको, आप लोग को समझने में आसानी हो। देखेंगे, मैंने कहा है कि उन्नीस सौ चौहत्तर में एक बना है, इसके बाद अगला क्या आता है उन्नीस सौ पचहत्तर। उन्नीस सौ पचहत्तर में देखेंगे तो इसमें तीन बना है, ठीक है, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, यहाँ तक क्लियर है। अब देखेंगे उसके बाद छिहत्तर आता है, ठीक है, छिहत्तर में सिर्फ फिर एक लिखेंगे उन्नीस सौ छिहत्तर, जो कि आपको बारनवापारा रहेगा। अब देखेंगे चौहत्तर हो गया, पचहत्तर हो गया, छिहत्तर, ये लगातार है। इसके बाद सतहत्तर नहीं आएगा, ठीक है, कौन सा आएगा अठहत्तर। तो उन्नीस सौ अठहत्तर में दो बना है, ठीक है। तो क्या आ रहा है देखो, एक आ रहा है उन्नीस सौ चौहत्तर एक, एक के बाद तीन उन्नीस सौ पचहत्तर में, फिर एक, उसके बाद दो उन्नीस सौ अठहत्तर में दो। तो इस प्रकार याद रखेंगे उन्नीस सौ चौहत्तर में एक, उसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उसके बाद उन्नीस सौ छिहत्तर लिखेंगे, फिर सतहत्तर छोड़ के अठहत्तर दो बार लिखना है, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर। मतलब ऐसे एक, एक टेबल याद करके टेबल पहले बना लोगे, उसके साइड में ऐसे बनाओगे ना तो आपसे गलत नहीं होगा क्वेश्चन। हालांकि थोड़ा सा टाइम लेगा, एक मिनट जरूर लेगा, जब ऑप्शन देखने के बाद एकदम तुरंत नहीं आएगा। जैसे पूछे गोमार्डा का वो बताइए, आप गोमार्डा का बताइए अचानकमार का, तो तुरंत नहीं होगा, लेकिन एक मिनट सोचेंगे तो ये याद आ जाएगा आप लोग को, ठीक है। तो ये एक काम आएगा, ऐसे याद कर सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेट याद करनी है आपको, उसके बाद तो रेंडमली आप याद करोगे तो आ ही जाएगा, ठीक। ये हो गया अठहत्तर की बात। उसके बाद देखेंगे तीन टू उन्नीस सौ तिरासी में बना है, नाइनटीन एट्टी थ्री, ठीक है, ये तीन बार बना है। उसके बाद ये रहा। उसके बाद भोरमदेव आपको इसको अलग से याद रखना, ये दो हज़ार एक में बना है क्योंकि नया है। तो देखेंगे कितना सिमिलर है, अठहत्तर में दो ठो है, तिरासी में तीन ठो है, क्लियर है, पिछहत्तर में तीन है, छिहत्तर में एक है, चौहत्तर में एक है, तो इजीली याद हो जाएगा। आप ऐसे कैटेगरी वाइज देखेंगे, इसको याद कर किसको करेंगे, फिर एक एक करके देखेंगे तो याद हो जाएगा। आगे हम लोग चलते हैं, तो इस प्रकार आपका ये समाप्त होता है। कौन सा वाला क्रम हो जाएगा, स्थापना के आधार पे wild life sanctuaries का विवरण, ये वाला आपका खत्म होता है। अब सवाल उठता है कि इसके क्षेत्रफल के हिसाब से देखेंगे, ठीक है, ये तो आपका किस किस हिसाब से, स्थापना के हिसाब से, तो ये सबसे आपको पता है पुराना है, सबसे पहला ये है, सबसे नया आपका भोरमदेव है। क्लियर। तो अब हम लोग चलते हैं जहाँ पे देखेंगे कि क्षेत्रफल के हिसाब से इनका क्रम क्या होगा। तो इसको जरूर आप याद रखेंगे, थोड़ा ट्रिक बताया हूँ, जिसको अच्छा लगे वो उसी से याद कर लेंगे, और जिसको ऐसे ही याद हो जा रहा है खुद से कर रहे हैं वो अपने हिसाब से करेंगे। मैं ट्रिक से बचता हूँ, जब ट्रिक बनाता हूँ तो बड़े खतरनाक होते हैं, तो थोड़ा सा हाथ से स्पद हो जाता है वो, उससे थोड़ा सा देख लेंगे। ठीक है, अब देखेंगे हम लोग नेक्स्ट आपका क्षेत्रफल के हिसाब से होगा, क्षेत्रफल के आधार पर क्रम। ठीक है, क्षेत्रफल के आधार पर क्रम देखते हैं, यानी कि इसका मतलब यह है कि सबसे ज़्यादा किसका है, या फिर सबसे कम से स्टार्ट करें या फिर ज़्यादा से। तो हम लोग ज़्यादा से स्टार्ट करते हैं, आप एक बार देखने की कोशिश करें। ठीक है, इसका भी एक ट्रिक है, लेकिन फिर भी मैं एक बार लिख लेता हूँ, उसके बाद सबसे पहले देखेंगे। आपका है सबसे बड़ा तमोरपिंगला, ठीक है, तमोरपिंगला, ठीक, सीता नदी। आप लिखते जाएंगे एक एक करके, जब मैं यहाँ बोल नहीं रहा हूँ, लिख रहा हूँ, तो आप भी कोशिश करें कि आपके नोट्स यहाँ, मतलब नोट्स में ये उतरते रहे, आप इसको उतारते रहें एक एक करके, लिखते रहें। तो तमोरपिंगला है, सीता नदी, सीता नदी है। उसके बाद देखेंगे अचानकमार, ठीक है, अचानकमार, ये बिल्कुल सीक्वेंस में लिख रहा हूँ ना इसका, जैसे इसका 608 है, 559, 552, तो ऊपर से नीचे हम लोग जा रहे हैं। ठीक, सेमरसोत, सेमरसोत की हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पे। ठीक है, गोमार्डा पामेड़ हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद देखेंगे बारनवापारा, ठीक, उदंती हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा भोरमदेव, उसके बाद आपका भैरमगढ़। क्लियर है, ये भैरमगढ़ है। उसके बाद लास्ट आप देखेंगे जो कि क्षेत्रफल के हिसाब से रहेगा, वो रहेगा आपका बादलखोल। क्लियर, ये रहा। तो 2 4 6, ठीक है, 8 10 11। तो देखेंगे तमोरपिंगला पहला है, सेकंड सीता नदी हो जाएगा, अचानकमार सेमरसोत मैंने लिखा है, गोमार्डा की मैंने बात करी, उसके बाद आपने देखा है कि ये पामेड़ है। ठीक, उसके बाद आपका बारनवापारा, उदंती, भोरमदेव है, भैरमगढ़, फिर आपका बादलखोल। ठीक, ये बादलखोल है, ये लास्ट में है। अब इसको याद कैसे करें, इसके लिए भी थोड़ा सा है, बट कोशिश करता हूँ वो आपको अटपटा ना लगे। एक बार हम लोग देखते हैं, ये आपका टी एस है, ठीक है, टी एस है, और ये आपका ए एस है। ठीक है, हर एक का नाम लेना अच्छा नहीं है। यहाँ पे देखेंगे टी एस है और ए एस है, तो टी एस ए एस दो भाई के नाम होते हैं। क्लियर है, टी एस और ए एस। तो टी एस देखेंगे तमोरपिंगला और सी एस देखेंगे सीता नदी, ये लास्ट में हम लोग देखेंगे। एक बार पहले ट्रिक सुन लीजिए, टी एस और ए एस दो भाई के नाम होते हैं, छोटे रहे बड़े रहे कोई भी रहे।
अब देखेंगे इनका दोनों आपस में झगड़ा हो जाता है, किसका, टी एस और ए एस। टी एस और ए एस का आपस में झगड़ा हो जाता है, क्लियर है। उसको उसके सबसे बड़ा वाला जो भाई होता है वो देख लेता है, उसका नाम गोपी होता है, ठीक है, उसका नाम क्या होता है, गोपी होता है। तो देखेंगे उसका नाम, ठीक है, गोपी होता है, लेकिन वो गोपी याद रखेंगे ना, वो गोपी को ऐसे नहीं लिखेंगे, ये आपका ये गोपी है, ऐसे नहीं, एक गो और पी इस टाइप से लिखेंगे, ठीक। तो टी एस और ए एस, सबसे पहले टी एस है, इसको भी याद रखेंगे, टी एस में भी सबसे पहले टी है, उसके बाद एस है, ठीक है। तो टी एस और ए एस, ठीक है, ये दोनों भाई हैं, इनके बीच में झगड़ा होता है, उसको इसके सबसे बड़े भाई किस कौन देखते हैं, गोपी देखते हैं, ठीक है, गोपी देखते हैं। उसके बाद अब जाहिर है कि अपने पप्पा को बताएंगे, तो उनके पप्पा को ये ना मतलब डर में इतना झगड़ा हो जाता है कि बाऊजी बाऊजी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, बाऊजी बाऊजी। तो देखेंगे यहाँ पे, ठीक है, ये बारनवापारा है, ये आपका बा है और ये आपका ऊ है, ठीक है, बाऊजी बाऊजी बोलते हैं, ऐसे चिल्लाते हुए भगते हैं। तो उसके पप्पा का नाम भोरम होता है, ठीक है, भोरम, उसके पप्पा का नाम भोरम होता है। भोरम आके पूछते हैं क्या हुआ, तो उनके मुंह लड़खड़ाते हुए सिर्फ दो शब्द निकलते हैं, क्या निकलते हैं वो, भय बा, भय बा, इस टाइप से इसका आवाज़ निकलता है। तो यहाँ पे देखेंगे ये आपका भय हो गया और ये आपका बा हो गया। इसको एक बार हम लोग कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, अच्छा लगे तो ही अपनाइएगा, वरना ये तो दिख ही रहा है क्या क्या है, उस हिसाब से आप याद कर सकते हैं। तो इसको मैं टी एस ए एस इसलिए लिखा क्योंकि हर एक का नाम लेना भी सही नहीं है। तो टी एस और ए एस, ठीक है, एक बार कहानी सुन लेंगे। टी एस ए एस में झगड़ा होता है, उसके सबसे बड़े भाई गोपी देखते हैं, गोपी बाऊ बाऊ की आवाज़ लगाते हुए अपने पप्पा के पास जाते हैं, ठीक है, क्या बाऊ, ठीक है, बाऊजी बाऊजी बोलते हैं, वैसी आवाज़ लगाते हुए अपने पप्पा के पास जाते हैं। उसके पप्पा का नाम भोरम होता है, ठीक है। भोरम आके पूछते हैं बेटा गोपी क्या हुआ, तो गोपी बोलते हैं अब लड़खड़ा रही आवाज़, मतलब उनका कहना था कि दोनों भाई गया खत्म टाटा, ठीक है। तो आवाज़ सिर्फ भैबा निकल रहा था, भैबा भैबा, क्या भय और बा। तो इस प्रकार देखेंगे टी एस, टी मतलब तमोरपिंगला, एस का मतलब सीता नदी हो जाएगा, कनेक्ट कर लेंगे। ए एस का मतलब अचानकमार और सेमरसोत, ठीक है, ए एस। और गोपी मैंने कहा है कि गो का मतलब गोमार्डा हो जाएगा, लेकिन पी याद रखेंगे, ये ऐसे वाला पी है, ठीक है, कैपिटल वाला या फिर जो भी रहे इंग्लिश में, तो उसका उसका मतलब पामेड़ हो जाएगा। अब गोपी बाउजी बोलते हुए जाते हैं तो उस बा का मतलब बारनवापारा हो जाएगा, उ उदंती हो जाएगा। उसके पप्पा का नाम भोरम है तो भोरमदेव ही है, ठीक है, भोरमदेव इस अभ्यारण्य का नाम है। और फिर उसके पप्पा आके पूछते हैं क्या हुआ, तो दो आवाज़ उनके मुंह से निकलता है, भय बा। भय का मतलब भैरमगढ़ हो जाएगा, बा का मतलब बादलखोल हो जाएगा। इस प्रकार आपको पूरा ग्यारह के ग्यारह जो है अभ्यारण्य याद हो जाएंगे, किसके क्रम में, क्षेत्रफल के क्रम में। तो अब सवाल उठता है कि इसके क्षेत्रफल कैसे होंगे, ठीक है, क्षेत्रफल कितने कितने होंगे, उसको भी मैं याद करवाने की कोशिश करता हूँ। ये टाइम इसलिए लग रहा होगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि कुछ ना कुछ आपको दिया जाए ताकि आपसे अच्छे से याद हो जाए, या फिर ना हो किसी को ट्रिक पसंद ना आए या फिर किसी से ना जमे तो वो अपना लगा सकते हैं, अपने जैसे भी ट्रिक को बना सकते हैं उसके हिसाब से वो कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देखेंगे अब एक एक करके हम लोग देखेंगे कि इसका क्षेत्रफल कैसे याद रखना है। 600 से स्टार्ट होगा, पहली चीज़ तो याद रखो ये 600 से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो 600 के अंतर्गत एक शब्द लिखना है, वो कोई भी शब्द होगा मैं बताऊंगा। 600 के अंतर्गत एक ही यहाँ पे अंक आएगा, ठीक है, मतलब टोटल 600 से लेकर 700 के बीच का एक कोई सा भी। उसी प्रकार 500 के अंतर्गत देखेंगे तो दो लिखना है हमें, 500 से 600 के बीच सिर्फ दो लिखना है, ठीक है, मतलब दो ऐसे जगह को लिखेंगे 500 से 600 के बीच में, ताकि वो दोनों ही रहेगा। उसके बाद 400 आता है, क्योंकि घटते क्रम में लिखना है हमें, ये भी याद रखो। अब 400 आता है, 400 के अंतर्गत सिर्फ एक लिखना है, 400 से 500 के बीच में कोई ना कोई एक, ठीक है। अब देखेंगे उसके बाद ये 400 हो गया, 200 के अंतर्गत हमें, ठीक है, 300 नहीं आता इसके बाद, इसको भी याद रखेंगे। 200 के अंतर्गत हमें चार चीज़ों पर बात करनी है, ठीक है, चार चीज़ों पर बात करनी है। एक बार देखोगे कैसे, 600 के अंतर्गत सिर्फ एक शब्द लिखना है, इसका मतलब है सिर्फ एक लिखना है, वो 608 लिखो। इसको दिमाग में एकदम बिठा लो, मुझे 600 के 600 के अंतर्गत सिर्फ एक चीज़ लिखना है, ठीक है, वो है 608। उसके बाद घटते क्रम में जाओगे तो 500 में जाओगे, तो आपको दिमाग में लगा लेना है कि 500 के अंतर्गत दो चीज़ लिखना है, ठीक है। उसका रहेगा 559, 552, 559, 552। अब 500 वाला खत्म हो गया मेरा, ऐसे आप सोचेंगे। अब जाएंगे घटते क्रम में ही जाना है तो अब 400 में जाएंगे, तो 400 में फिर एक लिखना है, तो इसमें 430 लिखोगे। तो आपने अभी तक देखा 600 में एक, 500 में दो, 400 में एक, मतलब 600 में एक, 608, 500 में दो, 559 और 552, इट मीन्स 559 और 552, क्लियर है। उसके बाद मैं 400 में जाऊंगा, 400 में सिर्फ एक लिखूंगा, 430। उसके बाद मुझे 300 में तो जाना नहीं है, 200 में जाऊंगा, 200 में मुझे चार लिखना है, चार लिखना है। और स्टार्ट होगा कहाँ से देखेंगे, इसका 278 हो जाएगा, 278 हो जाता है, इसका 262 हो जाएगा, ठीक है, और इसका हो जाएगा 245 और इसका हो जाएगा 231। क्लियर है। तो मुझे 200 के 200 से 300 के बीच में सिर्फ चार शब्द लिखना है, वो कौन कौन से, 278, 262, 245, 231, बस इतनी की मुझे बात करनी है। अब देखेंगे, अब 100 में आएगा, ठीक है, 100 के अंतर्गत तीन लिख लेना है, इसको आप देखेंगे एक लिखना है 100, ठीक है, 160 हो जाएगा आपका, एक सौ उनचालीस हो जाएगा और 105 हो जाएगा। क्लियर है। तो इस प्रकार आपका क्षेत्रफल के आधार पे ये भी खत्म हो जाएगा। तो ऐसे आपको आसानी से याद हो जाएंगे। ट्रिक जैसे तैसे मैंने बताया है, अगर आपको अच्छी लगे तो अपनाएंगे। अब देखते हैं, यहाँ तक कि हर कोई याद करता है। अच्छा, अब मैं एक चीज़ यहाँ पे आपको मेंशन करके भी बता दूंगा, यहाँ तक कि हर कोई याद करता है, ठीक है, क्या क्या नाम क्या है, ठीक है, दूसरा क्षेत्रफल क्या है, तीसरा उसकी स्थापना वर्ष क्या है, चौथा उसका लोकेशन क्या है। बस ये हर कोई याद करते हैं, लेकिन उनसे आगे जाना है तो आपको क्रम में भी जमाना होगा। पह, आ, सबसे ऊपर से नीचे कौन कौन से है, स्थापना के आधार पर क्रम क्या क्या है, और फिर उसके क्षेत्रफल के आधार पर देखेंगे। फिर एक चीज़ और, इसके बारे में विवरण क्या क्या है, ठीक है, कौन सा फर्स्ट है, 2005 आएगा, 2006 के बारे में हम बात करें, 2009 के बारे में बात करें, इस सब में कुछ ना कुछ हुआ है। 2006 में जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व का दर्जा हो गया, ठीक है ना, आ, आ, टाइगर रिजर्व का दर्जा हो गया, ये सब कुछ हमें देखना है। तो इसके आगे आप विवरणात्मक अध्ययन करेंगे तो उन लोगों से आप कई गुना आगे चल देंगे, कितने ही दिन से तैयारी करते रहे आप आगे हो जाएंगे, ठीक है। तो उसको भी हम लोग देखने की कोशिश करेंगे। अब हम लोग लोकेशन देखते हैं, एक बार लोकेशन देखने की कोशिश करें, ठीक है। एक एक चीज़ यहाँ पे हम लोग करते हैं, जैसे कि हो गया, आपको पता है ये मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर है, ये कोरिया है, ये सूरजपुर है। सूरजपुर में देखेंगे तमोरपिंगला, ठीक है, यहाँ पे आपका तमोरपिंगला है, क्लियर है। उसके बाद बलरामपुर में देखेंगे यहाँ पे आपका सेमरसोत रहेगा, यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, सेमरसोत। जसपुर में देखेंगे ये आपका बादलखोल रहेगा। तो तीन चीज़ों पर मैंने बात कर ली है। ये आपका तमोरपिंगला है, क्लियर। तमोरपिंगला कहाँ पे है आपको देखना है, सूरजपुर में है। बलरामपुर में देखेंगे तो यहाँ पे आपको सेमरसोत मिलेगा, ठीक। उसके बाद आप जसपुर में देखेंगे तो यहाँ पे आपको बादलखोल मिलेगा। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो मुंगेली में आपको अचानकमार मिलेगा, ठीक, ये यहाँ पे अचानकमार है। सारंगढ़ बिलाईगढ़ की आप बात करेंगे तो यहाँ पे आपको गोमार्डा मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे गोमार्डा है, ये हो गया आपका। इसके बाद आप नीचे देखेंगे तो यहाँ आपकी सीता नदी है, ये आपका सीता नदी है। गरियाबंद जाएंगे तो गरियाबंद में उदंती मिलेगी, ठीक है, मतलब उदंती अभ्यारण्य मिलेगा यहाँ पे। उसके बाद देखेंगे ये आपका गरियाबंद हो गया। गरियाबंद के बाद आप महासमुंद जाएंगे और बलौदा बाजार, ठीक है, ये आपका रायपुर है, तो महासमुंद और बलौदा बाजार ये दोनों जगह पे आपको, ठीक है, यहाँ पे मिलेगा बारनवापारा होगा, बट इसका ज़्यादा एरिया, ठीक है, जो बारनवापारा का सबसे ज़्यादा एरिया है वो बलौदा बाजार में लोकेटेड है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। तो बलौदा बाजार महासमुंद दोनों में फैला हुआ है, कौन सा, इसको मैंने क्या कहा है, बारनवापारा। तो बारनवापारा बलौदा बाजार में भी है, महासमुंद में भी है, दोनों संयुक्त रूप से दोनों में है, लेकिन सबसे ज़्यादा इसका विस्तार कहाँ पे है, बलौदा बाजार में। ये आगे मैं बताऊंगा, इसलिए तो मैंने कहा है कि विवरण के हिसाब से हम लोग पढ़ना, इसका विवरण देनी है आपको। तो कितने हो गए देख लीजिए एक बार, one two three four five six seven eight, तो अभी भी आपका तीन और बाकी है, ठीक। तो कवर्धा हम देखेंगे, यहाँ पे आपका भोरमदेव रहेगा, ठीक। पामेड़ कहाँ पे है, यहाँ पे आपका बीजापुर में पामेड़, ये आपका पामेड़ हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार दस हो गए। ग्यारहवा और कौन सा बाकी है आपका, सीता नदी, अचानकमार, सेमरसोत हो गया, ठीक है। सेमरसोत के बारे में हमने बात करी है क्या, ठीक है, सेमरसोत हो गया है। गोमार्डा भी हो गया है, ठीक, गोमार्डा हो गया। पामेड़ के बारे में बात कर लिए, बारनवापारा, उदंती, भोरमदेव, भैरमगढ़, ठीक है, बादलखोल। अच्छा भैरमगढ़, भैरमगढ़ भी आपको बीजापुर में है, इसको आपको देखना है, ठीक, ये भी बीजापुर में है। तो इस प्रकार ग्यारह चीज़ों पे आपको बात करनी है और एक एक चीज़ का हमें आप यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया है, क्रम भी समझ में आ गया है, यहाँ तक के प्री के लिए भी यहीं तक पढ़ा जाता है, इसके आगे भी कोई कोई पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसके आगे हम लोग अब विवरण पे चलेंगे, सबसे बड़ा कौन है, सबसे छोटा कौन है, उसको भी देखेंगे, कौन कौन से वन्य जीव यहाँ पे मेजर रूप से पाए जाते हैं। तो एक एक करके स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम तमोरपिंगला की बात करेंगे, इस क्षेत्रफल के हिसाब से ही चलेंगे ताकि आसानी होगी क्रम पे भी जमाने में और एक एक करके हमें बात करने में भी, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे, वो रहेगा तमोरपिंगला। तमोरपिंगला के बारे में देखेंगे, इसकी स्थापना कब हुई है, ठीक है, और ये जो है इसके क्षेत्रफल कितना है, ये तो देख भी लिए हैं, इसके विवरण के बारे में हम लोग देखेंगे।
तो दो तीन चीज़ पे आपको काम करनी होगी। सबसे पहले जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि आपको, ठीक है, सबसे पहले किस पे बात करनी है, तमोर पिंगला पे। ये आपका तमोर पिंगला है, ठीक, इस पे आपको बात करनी है। तो तीन चीज़ तो आप खुद से करेंगे। अभी मैंने आपको बताया है कि ये कहाँ पे है, ठीक, कहाँ पे है मतलब ये किस जिले में स्थित है, ये भी मैंने बताया है, ठीक है, ये सूरजपुर में दिख रहा होगा। इसका क्या है, क्षेत्रफल कितना है, क्लियर है। उसके बाद इसके बारे में एक चीज़ और देखेंगे, इसका स्थापना वर्ष क्या है, ठीक है, स्थापना वर्ष क्या है, इतने पे आपको बात करनी है। तो तमोर पिंगला और सेमरसोत याद रखेंगे, ये 1978 में बना है, आपको याद होती, इससे पहले मैंने बताया है, सेमरसोत भी है उसके साथ में। 1978 में हमने दो चीज़ों पे बात करी है, दो चीज़ हमें देखना था 1978 के अंतर्गत। तो 1978 के अंतर्गत तमोर पिंगला और सेमरसोत को देखना था। तो तमोर पिंगला 1978 में बना है, इसका क्षेत्रफल कितना है, 608 स्क्वायर किलोमीटर आपको दिखा होगा। उसके बाद कहाँ, तो ये कहाँ पे है, सूरजपुर में। ये वाला काम आप खुद से करेंगे क्योंकि इससे पहले मैं आपको इसके बारे में अच्छे से बताया हूँ, ठीक है। तो ये खुद से करेंगे तो मैं आगे अगला आपका जो विवरण वाला होगा ये मैं करूँगा, ताकि आपको भी ये समझ में आ जाए और जल्दी से क्लासेस भी हमें कंप्लीट करनी है। तो तमोर पिंगला के बारे में देखेंगे। तमोर पिंगला इसका जो संपूर्ण क्षेत्र है, तमोर पिंगला का संपूर्ण क्षेत्र है, इसको लिखने की कोशिश करें, ठीक है, संपूर्ण क्षेत्र है, ये दो वन्य ग्राम के अंतर्गत आता है, दो वन्य क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो इसमें तमोर और पिंगला नामक दो वन्य क्षेत्र हैं, ठीक है, और ये दो वन्य क्षेत्र के अंतर्गत ये तमोर पिंगला आता है। तो तमोर पिंगला का संपूर्ण एरिया इन्हीं दो वन्य क्षेत्र के अंतर्गत आता है, उनका नाम है तमोर और फिर पिंगला, ठीक है, Pingla. The entire area of this wild life sanctuary comes under the forest of Tamor and Pingla, इसको आप लिखेंगे, फर्स्ट लाइन हो गया आपका। सेकंड चीज यहाँ पे देखेंगे तमोर पिंगला के अंतर्गत, तो रेंड, रेंड नदी है यहाँ पे एक, मतलब रिहंद नदी है, उसको, उसको रेंड भी बोला जाता है, ठीक है। तो रिहंद नदी इसका दक्षिण पश्चिम सीमा बनाता है, ठीक है। Rihand river forms the south west boundary of this wild life sanctuary. इसको आप देखेंगे तो रिहंद नदी आपकी, ठीक, रिहंद नदी इसकी दक्षिण पश्चिम सीमा बनाती है। Rihand river forms the south west boundary of this wild life sanctuary. अब इसके आगे और देखेंगे, एक एक करके आप लिखते जाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पे प्रमुख रूप से, ठीक है, नील गाय, सांभर हो गया, चित्तल, नील गाय, सांभर, चित्तल, बाघ हो गया और भालू, इसके बारे में देखेंगे। तो प्रमुख रूप से यहाँ पे पाया जाता है नीलगाय, सांभर, चित्तल, ये मेजर ऑफ वाइल्ड लाइफ का हम लोग बात कर रहे हैं। तो नीलगाय है, सांभर, चित्तल है, इसकी इंग्लिश वर्ड आप देख लीजिएगा। बाघ, tigers and bears etcetera are found in this wild life sanctuary, इसकी आप बात करेंगे। इसके आगे जाएंगे तो दर्शनीय स्थल पे आपको बात करनी होगी, ठीक है, दर्शनीय स्थल कि इसके अंतर्गत कौन कौन से वो स्थल हैं जो कि दर्शनीय हैं, जो देखने लायक हैं, जिसमें देखेंगे आप देवझरिया, ठीक है, इसको आप एक एक करके लिखते जाएंगे। देवझरिया है, ठीक है, हाथी कैंप धुरिया, हाथी कैंप थुरिया, ठीक है, देवझरिया है, हाथी कैंप थुरिया है। इसके आगे देखेंगे तो कुंदरू झाग है, कुंदरू घाघ है, एक्चुअल में घाघ है, ठीक है, ये ऐसे वाला है घाघ, ठीक, तो कुंदरू घाघ है यहाँ पे, इसको देखेंगे। मुरनी नदी है और तमोर पहाड़ी, ठीक है, इसको लिखेंगे तमोर पहाड़ी। तो इतनी चीज़ों पे बात करोगे तो आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ और याद रखो, मैंने कहा है कि ये 608 स्क्वायर किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, इसका मतलब यह है कि ये छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। It is the largest wild life sanctuary in terms of area. तो ये एरिया के आधार पे, आपके क्षेत्रफल के आधार पे छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा आप बोल सकते हो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। यहाँ तक ये चीज़ें क्लियर हुई। तो इतनी चीज़ों पे बात करोगे तो सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ पे बात होगी जो कि आपका है तमोर पिंगला पे। तो पढ़ने पढ़ें तो इतनी सारी है, और ना पढ़ें तो सिर्फ इसकी स्थापना वर्ष पढ़ सकते हैं, ठीक है, इसका क्षेत्रफल पढ़ सकते हैं और फिर इसकी स्थिति पढ़ सकते हैं, मतलब ये कहाँ पे है। तो ये चीज़ हो गया आपके तमोर पिंगला के बारे में। इसके आगे हम लोग चलें तो सेकंड नंबर पे आपको याद होगा सीता नदी है। सीता नदी के बारे में हमें बात करनी है। सीता नदी मतलब नेक्स्ट नंबर पे सीता नदी है, इसका मतलब यह है कि वो क्षेत्रफल के आधार पे है, ठीक है, हम लोग क्षेत्रफल के आधार पे चल रहे हैं, इसको भी आप याद रखेंगे। तो दूसरा है आपका सीतानदी अभ्यारण्य, ठीक है, सीता नदी के बारे में हमने बात करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। और फिर मैं बता दूं, दो तीन चीज़ आपको खुद से करना है, इस बार मैं नहीं मिटाऊंगा, इसको मैं यहाँ पे लिख के रखता हूँ, ठीक है, इसको ताकि आपको आसानी हो। इसके जिला देख लेना है, फिर कहाँ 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 पे पाई जा रही है, ठीक है, कहाँ पे पाई जा रही है आप देख ही रहे हैं, ये धमतरी में है, इसके पहले मैं बता दिया हूँ। इसका क्षेत्रफल देख लेना है खुद को, इसको भी मैं बताया हूँ 559 स्क्वायर किलोमीटर होगा इसका क्षेत्रफल। और उसके बाद इसकी स्थापना भी आप देख लोगे, ठीक है, स्थापना देख लोगे, जो कि मैं इस यहाँ पे लिख देता हूँ स्थापना वर्ष, जो कि आपका 1974 में है। ऐसे आप हर एक चीज़ का करेंगे, फिर मैं बता दे रहा हूँ, ठीक। अब इसके बारे में इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोग देखने की कोशिश करेंगे तो इसका नामकरण देखो कि सीता नदी, सीता नदी अभ्यारण्य, इसका नामकरण सीता नदी क्यों पड़ा, क्लियर है। तो यहाँ से सीता नदी बहती है, सीता नदी एक नदी का नाम है जो यहाँ से बहती है, यही कारण है कि इसका नाम सीता नदी पड़ा है। यहाँ तक एकदम क्लियर हुआ। इसके बारे में दो तीन चीज़ और आप देखेंगे कि यहाँ पे दो डेट आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं उसको अलग से बताता हूँ। 2006 और एक याद रखना है आपको 2009, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप स्टार लगा लेना क्योंकि ये इस सब जो भी विवरण हम लोग बात कर रहे हैं इससे ज़्यादा है, ठीक है, इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है। तो सीता नदी के बारे में सबसे पहले कहा है कि सीता नदी जो रिवर है, river Sita Nadi flows from this wild life sanctuary, that is why it is named Sita Nadi wild life sanctuary, clear है। और it is the first wild life sanctuary, या फिर इसको ओल्डेस्ट भी बोला जा सकता है क्योंकि इसको प्राचीन नाम से पूछा जा सकता है, पुराना के नाम से पूछा जा सकता है, मतलब सबसे प्राचीन कौन सा है छत्तीसगढ़ का, सबसे पुराना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यानी कि वन्य जीव अभ्यारण्य कौन सा है, और सबसे पहला कौन सा है, ठीक है। इस सबसे पहला था, आपको याद होगा हमने स्थापना को, स्थापना के आधार पर क्रम देखा था जहां पे सबसे पहला था, कौन से नंबर पे था, सबसे फर्स्ट कहाँ कब बना था ये, 1974 में। तो ये सबसे पहला है, तो ये पुराना भी हो गया, ये पहला भी हो गया, ये प्राचीन भी, किसी भी नाम से पूछे it is the oldest और is the, it is the first wild life sanctuary in the state. इसको आपको याद रखना है, ये आपका पहला फर्स्ट अभ्यारण्य है या फिर पहला अभ्यारण्य है, प्राचीन अभ्यारण्य है, सबसे पुराना अभ्यारण्य है छत्तीसगढ़ का, ठीक है। ये चीज रहा पहला। दूसरा चीज देखेंगे यहाँ पे सीता, सीता नदी, यहाँ पे इसको दूसरा और लिख लेंगे, सीता नदी यहाँ से प्रवाहित होती है, इसको भी नहीं छोड़ेंगे, ठीक है। अब मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट में आऊँ तो दो डेट आपको याद रखना है, एक 2006 और एक 2009। In the year 2006 it was included in the project tiger by the central government. इसको लिखेंगे 2006 में यहाँ प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हुआ है, ठीक। प्रोजेक्ट टाइगर में क्या है पहले बता चुका हूँ और इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे भी, ठीक है। ये क्लास खत्म कर लेते हैं, अगली क्लास में लेके आऊँगा, बहुत जल्द लेके आऊँगा, क्योंकि वन हमें इससे पहले वन भी खत्म करनी है, वाइल्ड लाइफ भी खत्म करनी है, ताकि ज्योग्राफी खत्म करके हम या तो इकोनॉमी बढ़ें या फिर इतिहास पे बात करें, ठीक है। तो यहाँ तक देखेंगे प्रोजेक्ट टाइगर में 2006 में शामिल हुआ है, इसको याद रखेंगे। और मैंने कहा है 2009 में ये जो है आपका टाइगर रिजर्व में शामिल हुआ है, ठीक है, टाइगर रिजर्व में शामिल हुआ है, ठीक है। In the year 2009 it was declared as a tiger reserve, ठीक है, बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट। तो मैंने कहा ये प्रोजेक्ट टाइगर में 2006 में, टाइगर रिजर्व में 2009 में, लेकिन इसमें लिखेंगे विद उदंती, मतलब ये उदंती, ठीक है, जो आपके उदंती अभ्यारण्य है उसके साथ में है। इसका मतलब यह है कि 2006 में सीता नदी को उदंती अभ्यारण्य के साथ प्रोजेक्ट टाइगर का दर्जा मिला या फिर प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया है। 2009 में सीतानदी अभ्यारण्य को उदंती अभ्यारण्य के साथ टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया है, ये मैं कहना चाह रहा हूँ, ठीक। इतनी चीज़ों पर बात करेंगे, फिर नेक्स्ट आपका आ जाएगा कि इसमें वन्य जीव कौन कौन से पाए जाते हैं, प्रमुख वन्य जीव पे आपको बात करनी है, ठीक। तो इसमें मुख्य रूप से याद रखें कि बाघ पाया जाता है, ठीक है, बाघ और तेंदुआ। तो सबसे पहले तेंदुआ लिखो, तेंदुआ के लिए बहुत ही फेमस है, ठीक है, तेंदुआ और फिर बाघ यहाँ पे पाया जाता है, क्लियर है। Leopards and tigers etcetera are found in this wild life sanctuary, इसको आप इसकी आप बात करेंगे तो इस प्रकार सीता नदी का इसके बारे में कंप्लीट आपकी चर्चा हो जाएगी, इसके बारे में विवरण यही है। फिर मैं कह रहा हूँ ये तीन को आपको स्वयं से देख लेनी है, क्योंकि इससे पहले मैंने इसके बारे में अच्छे से डिस्कस किया है। तो इसको आप देखेंगे ताकि मैं आपको ये ये चीज़ पढ़ा पाऊँ, है ना, क्योंकि टाइम को भी हमें देखना होता है। अब नेक्स्ट हम लोग याद आ, आपको याद हो तो नेक्स्ट आपका रहेगा सीता नदी के बार, ठीक है, जो आपका था अचानकमार। तीसरा नंबर पे अचानकमार पे बात करनी है और हम लोग क्षेत्रफल के सीक्वेंस पे चल रहे हैं, आपको पता ही है, बार बार बताने की ज़रूरत तो है नहीं, ठीक है। तो अचानकमार के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। इसमें भी मैं बोलूँ तो तीन जो अभी डेट बताऊंगा, ठीक है, अचानकमार वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
इसके पहले इसके बारे में बात तो करनी होगी इसकी इंट्रोडक्शन फॉर्म पे, ठीक है। ये तीन चीज़ आप करेंगे, उसके बाद देखेंगे दो तीन चीज़ तो आप खुद से याद रख लो, कौन कौन से हो जाएगा वो। यहाँ से मनियारी नदी प्रवाहित होती है ना, एक चीज़ याद रखना, मनियारी नदी यहाँ से होकर प्रवाहित होती है। ये मुंगेली में है, आपको पता ही है, five five two square kilometre इसका क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक। ये आपको मनियारी नदी यहाँ से प्रवाहित होती है, इसको स्वयं से करेंगे, मनियारी नदी यहाँ से प्रवाहित होती है, मनिया, मनियारी रिवर या फिर river Maniyari flows from this wild life sanctuary. इसके आगे देखेंगे तो मरवाही के जंगल में, मरवाही जंगल आप जानते हो ये मुंगेली है, तो गोरिल्ला पेंटर मरवाही वाला जंगल है, वो इस अभ्यारण्य से जुड़ा हुआ है, हालांकि मुंगेली में है लेकिन इससे कनेक्टेड है। तो इस वाले जंगल में सफ़ेद भालू देखा गया है, ठीक है। क्या देखा गया है? सफ़ेद भालू। इसको लिखेंगे तो दो प्रकार से आपका दो तो इंट्रोडक्टरी फॉर्म पे हो जाएगा अचानकमार के बारे में। इसके बाद जो मैं तीन तो बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर बता रहा हूँ, इसको अच्छे से आप देखेंगे, तीनों स्टार लगा लेंगे क्योंकि इसमें तीन ईयर आपको याद रखना है। एक है आपका दो हज़ार पाँच, एक है आपका दो हज़ार छः, एक है आपका दो हज़ार नौ। ये दो हज़ार छह और नौ वाला मामला तो आपको समझ में आ गया होगा कि दो हज़ार छह में प्रोजेक्ट टाइगर का आ, जो है आपको प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हमने सीता नदी को किया है और उदंती मतलब सीतानदी अभ्यारण्य को और उदंती अभ्यारण्य को। सिमिलरली दो हज़ार छह में देखेंगे in the year two thousand six it was included, ठीक है, इन द प्रोजेक्ट टाइगर, इसको भी लिखेंगे project tiger by the central government, and in the year two thousand nine it was declared as a tiger reserve by the central government। मतलब ये टाइगर रिजर्व में शामिल हुआ है कब, ठीक है, ये हुआ है दो हज़ार नौ में। लेकिन ये दो हज़ार पाँच वाला एक बार देखने की कोशिश करेंगे। मैंने कहा है कि अचानकमार आपका मुंगेली में है, क्लियर है। तो ये अमरकंटक के साथ, ठीक है, अमरकंटक वाला, तो ये एरिया भी अमरकंटक वाला, तो अमरकंटक ये दोनों को मुंगेली, आपको बोल सकते हो मुंगेली और अमरकंटक वाला क्षेत्र जो वहाँ का रहेगा, ठीक है, मध्य प्रदेश के कुछ क्षेत्र को मिला के और मुंगेली के कुछ क्षेत्र को मिला के, ये दोनों कुछ क्षेत्र को मिला के बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है, ठीक है। कब किया गया है? दो हज़ार पाँच में। In the year two thousand five Amarkantak, Amarkantak Achanakmar Mar was declare as a biosphere reserve which is the fourteenth biosphere reserve of India. इसको आप याद रखेंगे। तो ये भारत के चौदहवां बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है, के रूप में घोषित किए गए हैं। नाम है आपका, इसको नाम भी, टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, अमरकंटक अचानकमार, ठीक है, अमरकंटक अचानकमार। तो एक बार मैं फिर से आपको इसके बारे में बता दूं क्योंकि यहीं पे आपको समझने में परेशानी हो सकती है, बाकी तो आपको समझ में आ गया है। यहाँ पे देखेंगे मध्य प्रदेश के कुछ क्षेत्र को मिला के, जो कि डिंडोरी वगैरह कुछ है वहाँ पे, और मुंगेली के कुछ क्षेत्र जहाँ पे अचानकमार है, इसके कुछ क्षेत्र को मिला के, कुछ क्षेत्रों को मिला के जो है बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। क्लियर है? कब किया गया है? दो हज़ार पाँच में किया गया है, ठीक है। इन द ईयर टू थाउजेंड अचानकमार अमरकंटक बोलो या फिर Amarkantak Achanakmar was declare as a biosphere reserve, जो कि देश का चौदहवां नंबर का biosphere reserve, which is the fourteenth biosphere reserve of India, इसको रखेंगे। तो ये इतने चीज़ों पे आप बात करेंगे तो इसके बारे में हो जाएगा। एक बार इसके प्रमुख वन्य जीव पे देखेंगे, यहाँ पे हमने नहीं बताया ना, प्रमुख वन्य जीव देख लेंगे। वन्य जीव में देखेंगे यहाँ पे बाघ पाए जाते हैं ना, बाघ पाए जाते हैं, सांबर पाए जाते हैं, नीलगाय। तो ये आपके बाघ हो जाएगा, सांबर तो है ही, और नीलगाय, इसको याद रखेंगे, नीलगाय। Etcetera are found in this wild life sanctuaries की आप बात करेंगे। अंग्रेजी टर्म देख लेना, सांबर और नीलगाय, इन सब का, इसको अंग्रेजी टर्म आप थोड़ा गूगल करेंगे तो गूगल सकते हैं, गूगल मिलेगा, गूगल में आराम से मिल जाएगा। बाघ देख लेंगे, यहाँ पे बाघ भी पाया जाता है प्रमुख रूप से। तो तीन चीज़ों पे आपकी बात हो चुकी है, बहुत अच्छी खासी बात हो चुकी है। इसके बाद हम लोग याद करेंगे, आपको याद हो इसके आगे, ठीक है ना, सीक्वेंस में आपका रहेगा, ठीक, वो रहेगा आपका गोमार्डा। तो गोमार्डा देखेंगे इसके बाद, ठीक है, नहीं सेमरसोत है अगर आपको याद हो, इसके आगे सेमरसोत है, अचानकमार के बाद सेमरसोत है, बिल्कुल सेमरसोत देखेंगे। सेमरसोत के अंतर्गत आपका रहेगा, अच्छा तीन चीज़ खुद से देख लेंगे जो मैंने बताया, क्षेत्रफल देखेंगे, जिला देखेंगे, और इसके बारे में एक चीज़ और देखना है, स्थापना वर्ष देखेंगे, ठीक है। तो सेमरसोत पे हमें बात करनी है, आपका अगला रहेगा सेमरसोत, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेमरसोत में देखेंगे सेमरसोत नदी यहाँ से प्रवाहित होती है, इसके नामकरण में चल दो, ठीक है, टॉपिक भी बना सकते हो छोटा छोटा। सेमरसोत नदी यहाँ से बहती है, क्या सेमरसोत, इसकी स्थिति आप आप देख ही पा रहे हैं, सेमरसोत नदी यहाँ से बहती है, तो यही कारण है कि इसे सेमरसोत अभ्यारण्य कहा जाता है, ठीक। अब एक चीज़ इसमें और देखेंगे, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक मिलता है कोटरी, ठीक है, एक कौन सा कैसी जानवर है थोड़ा सा आप देख लेंगे। कोटरी यहाँ पे है, कोटरी है, बाघ है, इसके इसके अंतर्गत मिलता है ना, कोटरी मिलता है, बाघ, नीलगाय। और मोस्ट इंपॉर्टेंट है इसमें प्रमुख रूप से गौर भी पाए जाते हैं। गौर, कोटरी और नीलगाय की बात करेंगे तो हो जाएगा, बाघ भी यहाँ पे पाया जाता है, तो गौर, कोटरी और नीलगाय, ठीक है, इसकी आप बात करोगे तो गौर हो गया, कोटरी हो गया, नीलगाय हो गया, बाघ हो गया, ये सब यहाँ पे पाए जाते हैं। सेमरसोत नदी यहाँ से बहती है, यही कारण है कि इसे सेमरसोत, ठीक है, अभ्यारण्य कहते हैं। अब इसके आगे एक चीज़ और देखेंगे यहाँ पे, आ, इसके हो जाएगा आपका दर्शनीय स्थल, ठीक है, दर्शनीय स्थल, मैं कहीं पे दर्शनीय स्थल बताना भूल गया हूँ, मेरे को शायद अचानकमार में भूल गया हूँ। वहाँ पे देखेंगे, वहाँ पंडवानी तालाब है जिसे पौराणिक तालाब कहा जाता है, पहला लिख लीजिए। दूसरा चीज़ लक्ष्मण पांव वहाँ पे स्थित है, ठीक है, मतलब दर्शनीय स्थल के रूप में। तीसरा चीज़ बरार पानी जलप्रपात वहाँ पे स्थित है। अब अब सोचिए बरार पानी जलप्रपात एक नया जलप्रपात भी मिल गया आपको, ठीक है, ऐसे आप चीज़ों को कनेक्ट भी कीजिए, कभी प्रपात ही पूछ ले, जलप्रपात ही पूछ ले, ठीक है, इसको देखेंगे। सिहावल सागर वहाँ पे स्थित है, मैंने कहा है मनियारी नदी वहाँ से जो है प्रवाहित होती है, उस अभ्यारण्य से लेकर सिहावल सागर को भी मनियारी, मनियारी नदी का उद्गम स्थल माना जाता है। तो ये देखेंगे। अब यहाँ पे दर्शनीय स्थल देखेंगे सेमरसोत के अंतर्गत, यहाँ पे पवई जलप्रपात स्थित है, ठीक है, पवई जलप्रपात है। सीता माड़ा है यहाँ पे, सीता माड़ा है, ताता पानी, ये तीन चार चीज़ों पे, तीन चीज़ों पे बात करेंगे तो इसके बारे में, इसके बारे में ये मोर देन सफिशिएंट हो जाएगा, बस इतना ही है। अब देखेंगे इसके आगे आप देखेंगे तो गोमर्दा रहेगा आपका, ठीक। तो आपने अब तक बात कर लिया सीता नदी के बारे में अच्छे से। सबसे पहले आपने तमोर पिंगला के बारे में बात कर लिया है, और जो कि सबसे बड़ा, फिर से बता दूं, सबसे बड़ा अभ्यारण्य है हमारे छत्तीसगढ़ का। सेकंड चीज़ आपने सीता नदी पे बात करी है, सीता नदी के बारे में देखा है कि वो सबसे पहला है, ठीक है। इसके बाद आप देख रहे हो अचानकमार के बारे में, फिर सेमरसोत। इसके बाद हमें गोपा पे बात करना होगा, तो गोपा इट मीन्स वो गोमर्दा हो जाएगा, फिर आपका पामेड़, दो चीज़ों पर बात करना होगा, ठीक है। एक कोड और बनाया था मैं, इसलिए गोपा हो गया, वो गोपा करके एक और कोड बनाया था, तो वो गोमर्दा पे बात करेंगे, उसके बाद हम पामेड़ पे बात करेंगे। तो गोमर्दा देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। आपको पता है गोमर्दा कहाँ पे स्थित है, आपका ये रहा सारंगढ़ बिलाईगढ़। इससे पहले हम लोग इसको रायगढ़ में लेते थे, ठीक है ना, रायगढ़ के अंतर्गत उसे पढ़ा जाता था, लेकिन याद रखेंगे वो सारंगढ़ बिलाईगढ़ के अंतर्गत आएगा। तो आपका रहेगा गोमर्दा, ठीक। गोमर्दा के बारे में आप देखेंगे इसमें दो तीन चीज़ आपको इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखनी है। सबसे पहले इसके क्षेत्रफल क्या है, इसके जिला क्या है और इसकी स्थापना वर्ष क्या है। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे एक क्षेत्र है, उस क्षेत्र का नाम है, ठीक है, उस क्षेत्र का नाम रहेगा आपका कबरा पहाड़, ठीक है, कबरा पहाड़ बोलता हूँ, कबरा डोंगर है वो, कबरा पहाड़ नहीं है, कबरा डोंगर है। तो कबरा डोंगर यहाँ पे एक क्षेत्र है जो कि इस अभ्यारण्य का सबसे ऊंचा क्षेत्र है। Kabra Dongar is the highest area of this wild life sanctuary, इसको आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब प्रमुख जीव पे बात किया जाता है तो ये यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ मिल जाता है, उसे सोन कुत्ता कहते हैं। अब मतलब सोन कुत्ता यहाँ पे पाया जाता है प्रमुख जीव में। अब उसको इंग्लिश में क्या बोलेंगे आप देख लीजिएगा, गोल्डन डॉग तो बिल्कुल नहीं बोल सकते, ठीक। सोन कुत्ता पाया जाता है, सोन कुत्ता यहाँ पे पाया जाता है, गिलहरी है, यहाँ पे थोड़ा अलग मिलेगा आपको, ठीक है, गिलहरी है, खरगोश मिल जाएगा, ठीक है, आप खुद से लिखेंगे, खरगोश मिल जाएगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे सांबर चित्तल भी मिलता है, तो सांबर चित्तल, गिलहरी, खरगोश, सोन कुत्ता, ठीक है, ये सब यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक, ये स्क्वायरल हो जाएगा। तो ये गोमर्दा के बारे में आपकी बात हो चुकी है, ठीक। इसके आगे हम लोग चलें, गोमर्दा इतना ही है, इतना करेंगे तो इस बारे में हो जाएगा। पामेड़ देख लेंगे, पामेड़ देखेंगे ये बीजापुर में स्थित है, जैसे कि आपको पता है, मैंने बताया भी था, ये पामेड़ बीजापुर में स्थित है, उन्नीस सौ तिरासी में इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। तो ये आपका पामेड़ पे बात होगी। आप क्षेत्रफल, इसके निर्माण जितना भी मैंने पहले बताया सब कर लेंगे। इसके बाद देखेंगे पामेड़, इसका नामकरण पामेड़ ग्राम पे हुआ है। तो पाम, पामेड़ अभ्यारण्य के अंतर्गत एक ग्राम है, उसका नाम ही है पामेड़। तो यही कारण है कि पामेड़ ग्राम के नाम पर इसका नामकरण किया गया है, इस इसलिए जो है इसका नाम क्या पड़ा, पामेड़ wild life sanctuary, मतलब पामेड़ वन्य जीव अभ्यारण्य। ये पामेड़ वन्य जीव अभ्यारण्य है, ये पांच पहाड़ियों से घिरा हुआ है। It is surrounded with five hills, ठीक है, पांच पहाड़ियों से, फाइव हिल्स से घिरा हुआ है। अब उनके नाम एक एक करके आपको देखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें देखेंगे आप, ठीक है, एक आपका कोटापल्ली हो जाएगा, ठीक, कोटापल्ली हो जाएगा मेटा गुड़ुम, एक एक करके आप लिखेंगे, मेटा गुड़ुम, कोरा गुट्टा, ठीक है। अब गुट्टा से दिन इसको भी देख लेंगे ना, कोटा और मेटा, कोटापल्ली, तो ये टा से टा को पकड़ लो, हालांकि कोरा गुट्टा और इधर भी आएगा, लेकिन इसको पढ़ लो कोटा मेटा, ऐसे याद रख लो, कोटा पल्ली मेटा गुड़ुम, ठीक है, गुड़ुम ही है, ठीक है, गुड़ुम है, और फिर इसको गुंडम भी बोला जाता है, एक चीज़ और नाम मिलता है किताबों में, गुंडम, ठीक है। तो मेटा गुड़ुम या फिर गुंडम, तो कोटा पल्ली मेटा गुंडम। उसके बाद देखेंगे कोरा गुट्टा, ठीक है, अब गुट्टा से मिलेगा डोली गुट्टा, ठीक है, कोरा गुट्टा, डोली गुट्टा, और एक और मिलेगा बलराज गुट्टा, ठीक। तो ये पांच पहाड़ियों के नाम हो जाएगा, ठीक है, ये पांच पहाड़ियों का नाम हो जाएगा। पामेड़ अभ्यारण्य फेमस है वाइल्ड बफलोज के लिए, it means one भैंसों के लिए फेमस है, it, it is famous for the presence of wild buffaloes, इसको नहीं भूलेंगे। तो ये वन भैंसों की उपस्थिति के लिए, ठीक है, फेमस है। ये इंपॉर्टेंट है ना, इसको लिखेंगे, ठीक है, पूरा लिखेंगे। मैं शॉर्ट फॉर्म इसलिए यूज़ करता हूँ ताकि आप लिखें, मैं ज़्यादा समझा पाऊँ आपको या फिर बता पाऊँ, ज़्यादा कंटेंट डिलीवर कर पाऊँ। तो वन भैंसे के लिए फेमस है पामेड़ के बारे में फिर बता दो, पांच पहाड़ियों से घिरे। सबसे पहले तो पामेड़ ग्राम के नाम पर पामेड़ अभ्यारण्य का नाम पड़ा है। इसमें पांच पहाड़ी जो ये अभ्यारण्य है, it is surrounded with five hills and this five hills are Kot, Kotapalli, Meta Gudum की मैंने बात करी है, कोरा गुट्टा, डोली गुट्टा और बलराज गुट्टा, इसकी आप बात करेंगे तो ये आपके पामेड़ के बारे में हो जाएगा। अब इसके बाद आपने देखा है तो अब हमें बारनवापारा और उदंती के बारे में पढ़ना है जो कि सीक्वेंस में है। बारनवापारा रहेगा, उसके बाद उदंती रहेगा, क्लियर है। उसके बाद आपने देखा है भोरमदेव, भैरमगढ़, फिर बादलखोल, ऐसे सीक्वेंस है। किसके आधार पे है ये? क्षेत्रफल के आधार पे। तो इस सीक्वेंस नहीं भूलेंगे, वो सीक्वेंस से भी पूछ सकता है आपको, सुमिलित कीजिए बोल के सही जोड़ी बना के भी पूछ सकता है, जैसे भी रहे, बढ़ते क्रम में घटते क्रम में कैसे भी पूछे सब बन जाएगा, उसको याद रखेंगे। कितने भी घुमा ले उसके बाद आप घूमेंगे नहीं, ठीक है, आपसे बन जाएगा आराम से। इसके तीन चीज़ तो आप खुद ही देख लेंगे, बार नवा पारा, इसका सीक्वेंस हमेशा देखेंगे ना, उसका क्षेत्रफल भी लिख लेंगे, इसका जिला भी लिख लेंगे। मैं बार बार इसलिए बताता हूँ ताकि आपको ये ना लगे, ये ना लगे कि क्षेत्रफल छोड़ रहे हैं, जिला छोड़ रहे हैं, स्थापना वर्ष छोड़ रहे हैं, इसलिए पहले मैं इसको बता दिया हूँ, ठीक है, क्योंकि इसे यहाँ पे मुझे बहुत चीज़ों पे चर्चा करनी है। जैसा कि देखेंगे यहाँ पे बारनवापारा में, बारनवापारा आप मैप में देख पा रहे हो, बारनवापारा दो जिलों में है। कौन कौन से? आपकी ये महासमुंद और फिर आपको बलौदा बाजार। अब दो जिलों में तो अलग अलग नहीं हो सकता, तो एक साथ मिला के है, ठीक है, मिला के है। लेकिन ये सवाल तो उठता है ना कि सबसे ज़्यादा आप कहाँ पे होगा, तो वो बलौदा बाजार में, इसको आपको याद रखना है। तो इसका ज़्यादा पार्ट जो है बलौदा बाजार में है, क्लियर, बलौदा बाजार में है। Most part of the most part of the area of this wild life sanctuary comes under the Baloda Bazar district, इसको याद रखेंगे, इसके अंतर्गत ज़्यादा है, क्लियर। सेकंड चीज रहेगा ये बार और नवापारा नामक दो, ठीक है, नवापारा नामक दो वन्य क्षेत्र है। कौन कौन से? बार ये अलग अलग है, बार और नवापारा ये अलग अलग है, नामक दो वन्य ग्राम है, ठीक है, वन्य ग्राम है, वन्य क्षेत्र बोलते हैं, वन्य ग्राम है, क्लियर है। इन्हीं के नाम पर इसका नामकरण रखा गया है और इसका नाम क्या पड़ा? बार नवापारा पड़ा है।
क्लियर है। मोस्ट ऑफ द क्षेत्र मैंने बताया है, मोस्ट ऑफ द एरिया मैंने बताया है, ये, आ, आपका बलौदा बाजार के अंतर्गत आ जाएगा। इसके आगे और देखेंगे दो तीन चीज़ बारनवापारा में, ठीक है, ये रहेगा आपका, ठीक है, यहाँ से रहेगा बलमदेही नदी, ठीक है। नदी वाला मैं यहाँ बनाने में असमर्थ हो जाऊंगा क्योंकि छोटा है, आपको दिखाना पड़ेगा, ठीक है। बलमदेही नदी, ठीक है, बलमदेही नदी यहाँ से होकर प्रवाहित होती है। और याद रखो इसमें क्या है, सात देवधारा नामक जलप्रपात स्थित है, आपको पता है। तो बलमदेही रिवर या फिर river Balamdehi flows from this wild life sanctuary on which located, on which Saat Devdhara waterfall is located, इसको आपको याद रखना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैंने कहा है बलमदेही नदी यहाँ से प्रवाहित होती है जहाँ पे सात देवधारा, ठीक है, सात देवधारा जलप्रपात स्थित है। यहाँ तक क्लियर है। दो इसके दर्शनीय स्थल है, बहुत फेमस है। दर्शनीय स्थल में लिखेंगे तुरतुरिया आश्रम, ठीक है, तुरतुरिया आश्रम, और एक खुद यही हो जाएगा सात देवधारा। क्लियर है, सात देवधारा। तुरतुरिया आश्रम देखेंगे, तुरतुरिया आश्रम में ऐसी मान्यता है कि लव और कुश, ठीक है, लव और कुश का ये जन्म स्थली है, या फिर लव और कुश यहाँ पे जन्म लिए थे, ठीक है। तो तुरतुरिया तुरतुरिया आश्रम को इस प्रकार से लिए जाते हैं। तो ये तुरतुरिया आश्रम भी इसी के समीप स्थित है। Turturiya Ashram is also located near it, ठीक है। According to the belief Lav and Kush were born in this Turturiya Ashram, इसको लिखेंगे और इसको कभी नहीं भूलेंगे। बलमदेही नदी शायद पूछा है, Balamdehi river flows from this wild life sanctuary on which the Saat Devdhara waterfalls is located, इसको देखेंगे, ठीक। उसके बाद बारनवापारा नामक दो वन्य ग्राम है, मैंने बताया था। Most part of the, most part of the area of this wild life sanctuary comes under the Baloda Bazar district, इसको याद रखेंगे। इसके बारे में फिर ये सफिशिएंट हो जाएगा। अब आपको एक चीज़ पे बात करनी है, वो रहेगा प्रमुख वन्य जीव। प्रमुख वन्य जीव में देखेंगे तो इसके अंतर्गत बस दो तीन चीज़ याद रखो। यहाँ पे बाघ पाए जाते हैं, बाघ है, नील गाय यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है, और यहाँ पे वन भैंसे हैं। तो वन भैंसे हैं, नील गाय हैं, बाघ यहाँ पे पाए जाते हैं। तो ये इसके बारे में सफिशिएंट हो जाएगा, ठीक। और दर्शनीय स्थल मैंने बता दिया है, तो ये हो गया। इसके आगे अब देखेंगे उदंती के बारे में, ठीक है। आपको पता है इसके अगले सीक्वेंस में उदंती है। उसके बाद तीन चीज़ों पे और बात करेंगे तो आज की क्लास यहीं पे समाप्त हो जाएगी। तो हम देखेंगे उदंती। उदंती जैसे कि आपको पता है, उदंती आपके धमतरी में स्थित है, आ, गरियाबंद में स्थित है, ठीक है। धमतरी में सीता नदी है, तो गरियाबंद में स्थित है उदंती। और उदंती के बारे में एक चीज़ और, इसका नामकरण उदंती नदी के नाम पर पड़ा है, ठीक है। इसका मतलब यही है कि उदंती नदी यहाँ से होकर प्रवाहित होती है, ठीक है। Udanti river flows from this wild life sanctuary, that is why it is named Udanti wild life sanctuary, ठीक है। ये हो जाएगा। तो पहला चीज़ तो ये हो जाए हो गया कि उदंती नदी यहाँ से प्रवाहित होती है, ठीक।
इस कारण इसका नाम उदंती पड़ा है। दूसरा चीज इसमें और बता सकता हूँ, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट में आ जाइए, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके बिना ये जो है विवरण वाला अध्ययन सही नहीं रहेगा, उसके बिना जो ये अधूरा हो जाता है टॉपिक, वो है 2006 और 2009, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपको एक चीज़ याद आ रहा होगा, सीता नदी अभ्यारण्य के बाद जो अभ्यारण्य पे हमने चर्चा किया है, उसके अंतर्गत आपने देखा होगा जहां पे मैंने कहा था कि 2006 में सीता नदी अभ्यारण्य को, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया था, किया गया था। किसके साथ? उदंती अभ्यारण्य के साथ। तो अब आपको आपको याद आ गया होगा कि इसको भी यहाँ पे उल्लेखित करना है। तो उदंती को भी 2006 में सीता नदी के साथ ये किया गया है, क्या? प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल। और दूसरा टाइगर रिजर्व का दर्जा, टाइगर रिजर्व का दर्जा 2009 में दिया गया है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। In the year 2009 it was declared as a tiger reserve with Sitanadi wild life sanctuary, इसको लिखेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपको प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, और ये आपको हो जाएगा, ठीक है, टाइगर रिजर्व में शामिल है, ठीक, टाइगर रिजर्व में शामिल है। और दोनों आपके सीता नदी, ठीक है, अभ्यारण्य के साथ शामिल है। और दोनों को किसने किया है, ये जो इसका डिक्लेयर करने वाला हो गया, और फिर आपका प्रोजेक्ट में शामिल करने वाला हो गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। इसको आप लिखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है उदंती के अंतर्गत। प्रमुख जीव यहाँ पे देखेंगे, मतलब प्रमुख वाइल्ड लाइफ यहाँ पे देखेंगे, वन्य जीव आप देखने की कोशिश करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे मोर पाया जाता है वन भैंसा के लिए, तो ये वन भैंसा के लिए फेमस है ही, मोर है, वन भैंसा है। और यहाँ पे देखेंगे तो ये एक चीज़ और यहाँ पे पाया जाता है जो कि आपका है, ठीक है, रैबिट भी है यहाँ पे, ठीक, रैबिट है। तो मोर, वन भैंसा, रैबिट ये पाया जाता है, ठीक। तो इसके बारे में देखेंगे उदंती नदी के बारे में ये चीज़ हो जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसके आगे देखेंगे उदंती के बारे में दो चीज़ और देखेंगे। उदंती जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ये जो है, ठीक है, ये आपको उदंती है, ये उड़ीसा राज्य के, उड़ीसा राज्य के सीमा पर स्थित है। It is located on the border of the state of Orissa, इसको आप लिखेंगे तो ये हो जाएगा आपका उड़ीसा राज्य के, ठीक है, बॉर्डर पर स्थित है, ये भी इसे कहा जाता है। तो ये तो रहा उदंती के बारे में। अब आपके पास सिर्फ तीन बाकी रह गया है, कौन कौन से है आपका, ठीक है, इसके तीन, भोरमदेव हो जाएगा, भैरमगढ़ हो जाएगा, और इसके आगे देखेंगे तो बादलखोल हो जाएगा। भैरमगढ़ वहीं पे हो जाएगा, भैरमगढ़ यहीं पे लिख लो, ठीक है, आगे सीक्वेंस है लेकिन भैरमगढ़ को देख लीजिए। भैरमगढ़ में भैरमगढ़ नामक एक ग्राम है, क्या कहा मैंने, भैरमगढ़। इसके आगे हमें भोरमदेव याद करना है, ठीक है, मतलब भोरमदेव के बारे में बात करनी है, याद करनी है, उसके बारे में तथ्य देखनी है, वही सीक्वेंस में है। लेकिन मैं भैरमगढ़ को इसलिए बता रहा हूँ, एक लाइन में समाप्त हो जाएगा। भैरमगढ़, भैरमगढ़ नामक ग्राम के नाम पर पड़ा है, बस इतना ही उसके बारे में लिखेंगे तो ये समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो उसको टिक लगा के रखो आप, आपका भैरमगढ़ हो गया है, ठीक। इसको मैं आगे नहीं बताऊंगा। अब क्या बताऊंगा, भोरमदेव जो कि इसके आगे है, उसके आगे हमें भैरमगढ़ पे बात करनी थी, वो हो गया है। तो भैरमगढ़ नामक ग्राम के, ग्राम के नाम पर उसका नाम भैरमगढ़ पड़ा है, जो कि कहाँ पे स्थित है, बीजापुर में स्थित है। क्लियर। अब देखते हैं हम लोग, अब इसके आगे आप देखने की कोशिश करेंगे तो आपका रहेगा भोरमदेव, ठीक है, भोरमदेव।
भोरमदेव कवर्धा में स्थित है, इसको देखेंगे, ये आपका कवर्धा है, कवर्धा में स्थित है। इसके अंतर्गत देखेंगे, मैंने कहा है कि इसका जो आपका स्थापना है 2001 में हुआ है, मतलब ये न्यूएस्ट है, ठीक है, मतलब ये सबसे नया है, छत्तीसगढ़ का नया राष्ट्रीय नया वन्य जीव अभ्यारण्य है, ठीक है। It is the newest wild life sanctuary, इस इतना क्लियर है। इसके आप देखेंगे, मैंने कहा है सबसे नया है या फिर इसको नवीन बोलते हैं, ठीक, नवीन अभ्यारण्य है छत्तीसगढ़ का। इसमें देखेंगे इससे होकर सकरी नदी प्रवाहित होती है और भोरमदेव जो अभ्यारण्य है इसका नाम वहाँ के सुविख्यात भोरमदेव मंदिर के नाम पर पड़ा है। तो भोरमदेव ये मंदिर है, इसके नाम पर क्या पड़ा है, भोरमदेव अभ्यारण्य, ठीक है, भोरमदेव अभ्यारण्य का नामकरण भोरमदेव मंदिर के नाम पर हुआ है। सकरी नदी यहाँ से निकलती है, ठीक है, सकरी नदी निकलती है और ये जो है आपका, इसके पहले मैंने कहा है कि नवीन है, ठीक है, नवीन आपका अभ्यारण्य है, इसके बारे में देख लेंगे। इसके आगे और चलें, इसके बारे में देखें तो भोरमदेव ये जो है आपके मैकाल रेंज में स्थित है, ठीक है, कौन सा, भोरमदेव, भोरमदेव अभ्यारण्य मैकाल रेंज में स्थित है और वहाँ से ये समुद्र तल से, ठीक है, मैकाल रेंज में स्थित है, वहाँ पे ये समुद्र तल से 600 से, ठीक है, आठ सौ चौरानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, इसको नहीं भूलेंगे, ठीक। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। इसके अतिरिक्त तो भोरमदेव में और देखने की कोशिश करें तो इसमें राम एक है आपका रामचुआ, ठीक है, रामचुआ इसके आसपास एक दर्शनीय स्थल हो जाएगा। एक चीज और यहाँ पे देखेंगे, कान्हा टाइगर रिजर्व, भोरमदेव जो है कान्हा टाइगर रिजर्व से जुड़े होने के कारण इसका महत्व बढ़ जाता है, तो ये कान्हा टाइगर रिजर्व से जुड़ा है और ये चिल्फी बफर जोन से भी जुड़ा है, ठीक है, चिल्फी वाला क्षेत्र हो जाता है ना, तो मध्य प्रदेश के जो कान्हा टाइगर रिजर्व है उससे जुड़ा हुआ है, आप देख पा रहे हो बॉर्डर में ही है, और जो है आपका चिल्फी बफर से भी जुड़ा हुआ है, यही कारण है कि इसका महत्व बढ़ जाता है। इतनी चीज़ों पर बात करेंगे तो इसके बारे में हो जाएगा, ठीक, तो ये हो जाएगा भोरमदेव अभ्यारण्य। अच्छा, इसमें इसमें भी लिखेंगे चित्तल गेको मिलता है, एक गेको, पता नहीं कौन सा, ठीक है, ये थोड़ा सा अजीब नाम है इसका, इसके बारे में देखेंगे, ठीक है, गेको है, चित्तल भी यहाँ पे है, ठीक है, इसको लिख लेंगे, और बाघ यहाँ पे मेजर एनिमल्स हो जाएंगे। तो इतनी चीज़ों पे बात करेंगे तो भोरमदेव के बारे में हो जाएगा। एक बार मैं फिर आपको बता दूं, ठीक है, इसके बारे में बता ही चुका हूँ, जैसे कि नवीन है, सकरी नदी है, लिख नहीं पाए होंगे तो ये भोरमदेव मंदिर के नाम पर पड़ा है, 600 से आठ सौ चौरानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है समुद्र तल से, एबो द सी लेवल, इसको देखेंगे। उसके बाद अब रामचुआ नामक इसके आसपास दर्शनीय स्थल मिलता है, ये मैंने कहा है कान्हा टाइगर रिजर्व से और चिल्फी बफर जोन से जुड़े होने के कारण इसका महत्व बढ़ जाता है। और क्या बताया मैंने, चित्तल है आपका और बाघ और फिर गेको, ये आपका स्टार रहेगा, इसमें एक यूनिक मिल रहा है, जैसे गोमार्डा में सोन कुत्ता मिला था, ठीक है, ये स्टार लगा लेना क्योंकि इंपॉर्टेंट जो यूनिक मिलता है पूछा जाता है। तो ये गेको यहाँ से यहाँ से मिल रहा है। अब इसके आगे सिर्फ एक बच गया है बादलखोल। बादलखोल के बारे में ज़्यादा नहीं है, वो भी ईब और डोडकी नदी क्षेत्र का जल ग्रहण क्षेत्र, मतलब नदी का जल ग्रहण क्षेत्र है, ठीक है, उसका संपूर्ण जल ग्रहण क्षेत्र यहीं पे आता है, इसको आपको देखना है। तो अब आपका अगला रहेगा जो कि जसपुर में स्थित है, ठीक है, ये आपका जसपुर है और मैंने कहा है कि इसमें बादलखोल है, ठीक, बादलखोल की मैंने बात करी। बादलखोल के अंतर्गत दो तीन चीज देखेंगे। बादलखोल सबसे पहले इसका क्षेत्र क्षेत्र सब लिख रहे हो आप, ठीक है, मैं ये मान के चल रहा हूँ, ठीक। इसका ला, इसका लास्ट है क्षेत्रफल में तो 105 होगा, मैं आपको बता दूं, आपको भी याद होगा, इससे पहले हमने करी है। 105 स्क्वायर किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ठीक है, जसपुर में स्थित है। अब देखेंगे बादलखोल के बारे में। बादलखोल ईब एवं, अभी मैंने बताया है, ईब एवं डोटकी, ठीक, ईब एवं डोटकी, ठीक है, नदी का जलग्रहण क्षेत्र है, जलग्रहण क्षेत्र है। अब याद रखो, जब जसपुर में हम जलप्रपात पढ़ रहे थे वहां पे बेने गुल्लू की बात करी थी, ठीक है, तो सेम आपको लिखना है यहाँ पे बेने, ठीक है, गुल्लू, बेने गुल्लू जलप्रपात इसके दर्शनीय स्थल हो जाएंगे। यहाँ तक की चीजें क्लियर हुई। झारखंड और उड़ीसा से, या इधर झारखंड लग जाता है और उड़ीसा, यहाँ से हाथी के झुंड यहाँ पे देखा गया, हाथी के झुंड यहाँ पे आते हैं, ठीक है, इसको भी लिख लो, क्या पता कुछ भी पूछ सकते हैं हम लोग, ठीक है, इसको भी लिख लो आप। झारखंड, मैं ऐसे लिख रहा हूँ, झारखंड और उड़ीसा, यहाँ से हाथियों के झुंड आपको लिखना होगा, ठीक है, हाथियों के झुंड यहाँ पे आते हैं, जो कि यहाँ से एक कॉरिडोर के माध्यम से, ठीक है, कॉरिडोर, कॉरिडोर के माध्यम से निकलते हैं, इसे कॉरिडोर के रूप में उपयोग किया जाता है, हाथियों के कॉरिडोर के रूप में उपयोग किया जाता है, इसको आप लिखेंगे। तो हाथियों के झुंड आते हैं, हाथियों के झुंड जो है इसके कॉरिडोर, कॉरिडोर के रूप में उपयोग किया जाता है, किनके लिए, हाथियों के लिए, इसको याद रखेंगे। अब एक चीज उदंती में आप देखेंगे, वहां पे एक दो चीज और आपको ऐड करना है। एक चीज आपको पता है, Karnal research institute which is located in Haryana, ठीक है, तो हरियाणा में करनाल रिसर्च इंस्टीट्यूट यहाँ पे है, कहाँ पे, हरियाणा में। इनके द्वारा उदंती में, इसको लिखेंगे ना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चलो ठीक, इसको लिखवा देता हूँ, ये बस इतना ही है, ठीक है। इसमें कोई इंपॉर्टेंट ऐसे यूनिक टाइप से यहाँ पे वन्य जीव नहीं पाया जाता, सेम ही है, सांबर चित्तल की यहाँ पे आप बात करोगे, ठीक। अब देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप नोट करके लिखो, आपको ऐड करना है किसमें, उदंती में, ठीक है, उदंती में आपको ऐड करना है, उदंती अभ्यारण्य में। हरियाणा स्थित, सेम लिखो, बहुत इंपॉर्टेंट है, हरियाणा स्थित करनाल, ठीक है, करनाल रिसर्च इंस्टीट्यूशन, ठीक है, ये आप हो जाएगा इंस्टीट्यूशन, इसको लिखेंगे, ठीक है। तो हरियाणा स्थित करनाल रिसर्च इंस्टीट्यूशन के द्वारा अभी भी वहाँ कौन से उदंती, ठीक है, इसको पूरा ही लिख लो, उदंती अभ्यारण्य में, ठीक है, शोध कार्य अभी भी किया जा रहा है, ठीक है, इसको देखेंगे, ये हो गया। दूसरी चीज वहां पे देखेंगे मूसक हिरण, ठीक है, कैसे लिखूं मैं, मुस्क, मुस्क हिरण, कोटरी, वहाँ पे मैंने मूसा हिरण और फिर एक चीज़ और मैंने कहा था जो कि रहेगा मूसा हिरण था और आपका मोर था, ठीक है, मोर पाया जाता है और वन भैंसा तो पाया ही जाता है। तो मूसा हिरण है और वहाँ पे मैंने आपको, आपको याद होगा मोर बताया था, मोर है और वन भैंसा है। ये इसलिए बता रहा हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है मूसा हिरण, ये नया नाम मिला है आपको यहाँ पे एक वन्य जीव के रूप में, ठीक है। मूसा हिरण यहाँ पे पाया जाता है। अब इसको इंग्लिश में क्या बोले, हिरण तो समझ आता है, डियर, ठीक है। तो ये मूसक, ठीक है, मूसक, deer, peacocks and wild buffaloes etcetera are found in this wild life sanctuary, इसकी आप बात करेंगे तो ये आपको उदंती के बारे में हो, हो गया है और हमने शायद सभी पे बात कर ली है, ठीक है, सब आपका समाप्त हो गया है। तो ये रहा आपका अभ्यारण्यों पे क्लास। एक बार मैं यहाँ पे और बता दूं आपको, शायद यहाँ पे, ठीक है, परेशानी हो कौन कौन से क्या है, क्योंकि मैं इसको नाम लिख के आपको नहीं बताया हूँ कि यहाँ पे स्थित है, यहाँ पे स्थित है, यहाँ पे, ठीक। एक बार हम लोग देखने की कोशिश करें, एक बार आपको रिवाइज भी हो जाएगा इसी बहाने। सबसे पहले देखो आप क्षेत्रफल के हिसाब से चलते हैं तो ठीक है, इसको लिखेंगे तमोरपिंगला हो जाता है, एक एक नाम लिखता हूँ, तमोरपिंगला हो जाएगा, ठीक है, सीता नदी, अचानकमार, ठीक है, सेमरसोत पे हमने बात की है, गोमार्डा, ठीक है, उसके बाद पामेड़, ठीक है। तो ये तमोरपिंगला हो जाए हो जाएगा, ये सीता नदी है, अचानकमार, सेमरसोत, ठीक है, सेमरसोत हो जाएगा आपको, गोमार्डा, पामेड़, ठीक है। उसके बाद आपके बारनवापारा, उदंती पे बात करी है, भोरमदेव, भैरमगढ़ और लास्टली अभी हमने बात करी है बादलखोल, ठीक है। इतने पे हमने बात कर ली है और यही आपका सीक्वेंस था स्थापना के आधार पे, ठीक है, मतलब ये क्षेत्रफल के आधार पे था। इसके लोकेशन मैं बता दूं, तमोरपिंगला ये है, ठीक है, नहीं लिखेंगे तो लिख लेंगे फिर से। तमोरपिंगला ये आपका रहा है, ये सीता नदी, ठीक है, ये आपका धमतरी में है। तो तमोरपिंगला सूरजपुर में, सीता नदी धमतरी में, ठीक है, ये सूरजपुर, सीता नदी धमतरी में हो जाएगा, क्लियर है। उसके बाद अचानकमार, अचानकमार मुंगेली में हो जाएगा, इसको लिखेंगे। सेमरसोत की हमने बात करी है जो कि आपको दिख रहा होगा, ये आपको बलरामपुर है, ठीक। सेमरसोत बलरामपुर में, गोमार्डा ये बिलाईगढ़ और आपका, ठीक है, ये बिलाईगढ़ और सारंगढ़ इस जिले में यहाँ स्थित है, ठीक है, एक ही जिला है। पामेड़ बीजापुर में स्थित है। उसके बाद बारनवापारा मैंने बताया है ये बलौदा बाजार में है और आपका महासमुंद में भी स्थित है, but most part of the, ठीक है, most part of the Barnawapara wildlife sanctuary comes under the Baloda Bazar district, इसके भी मैंने बात करी है। अब इसके आगे देखेंगे उदंती, उदंती आपका गरियाबंद में स्थित है, ठीक है, ये आपका गरियाबंद में स्थित है। भोरम, ठीक है, भोरम देवी है, भोरमदेव कवर्धा में स्थित है, के डब्ल्यू डी हो जाएगा, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ। भैरमगढ़ बीजापुर में स्थित है फिर से, और बादलखोल आपका जशपुर में स्थित है, ठीक। तो इस प्रकार आप करेंगे तो आपका कंप्लीटली खत्म हो जाएगा। अब इसके आगे वो क्या पूछ ले और आपसे क्या ना बने, ऐसा हो ही नहीं सकता है। हर, हर कुछ बनेगा जो भी पूछेगा, ऐसे वो क्या ही पूछ लेगा जो आपसे ना बने, ठीक है। तो आपसे हर एक चीज़ बनने चाहिए, इसके बावजूद कोई भी क्वेश्चन आया तो आप बिल्कुल उसको अटेम्प्ट कीजिए। और सबको बहुत बहुत मेरी तरफ से शुभकामनाएं हैं, अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से लिखेंगे। अब मुझे दीजिए इजाज़त, मैं फिर से आपके लिए एक और क्लास लाता हूँ, उसके बाद एक क्लास हम वन पे कर लेंगे तो ज्योग्राफी आपकी ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तब तक अपना ख्याल रखेंगे, अच्छे से पढ़ाई करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।